पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो प्रोविजन अदर कॉन्स्टिट्यूशन से अडॉप्ट किए गए हैं। इस साल CBSE ने सिलेबस में कुछ चेंजेस किए हैं और उन्हीं चेंजेस को देखते हुए मैंने ये वीडियो बनाया है। ये जो टॉपिक है the philosophy of the constitution, ये भी फर्स्ट चैप्टर के अंदर इंक्लूड किया गया है और ये पहले एक सेपरेट चैप्टर हुआ करता था। इस चैप्टर के कुछ पॉइंट जो हैं वो इसके अंदर इंक्लूड किए गए हैं। चलिए शुरू करते हैं chapter the philosophy of the Indian constitution. किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन के पॉलिटिकल फिलोसफी का मतलब क्या होता है? It explains the conceptual structure of the constitution. It helps us to understand the meaning of terms like rights, citizenship और democracy. Philosophy से तात्पर्य ये होता है कि उसको पढ़कर हम जान पाएं जो उसकी जो टर्म्स हैं जो उसमें दी हुई, जैसे कि सभी कॉन्स्टिट्यूशन में अलग अलग टर्म्स होती हैं। भारत के कॉन्स्टिट्यूशन में जैसे टर्म्स हैं, राइट्स है, सिटीजनशिप है, डेमोक्रेसी है, इन टर्म्स को हम समझ पाएं। फिलोसफी का मतलब होता है a theory or attitude that acts as a guiding principle for behavior. तो हम इसकी गाइडिंग वैल्यूज को, गाइडिंग बिहेवियर्स को समझ सकें, इसलिए किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन की पॉलिटिकल फिलोसफी को समझना जरूरी होता है। It explain the values on which our constitution is built. Jin values को हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को बनाते समय ध्यान में रखा गया था वो इसको पढ़ने के बाद हमें समझ में आती है। और ये हमें यह भी बतलाता है जो लॉज बनाए गए थे उन लॉज को बनाने के पीछे रीजन क्या थी, उसको हमको समझने में मदद करता है। जब भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन की असेंबली की डिबेट को जब हम इसके साथ पढ़ते हैं तो हमें इसके अंदर जो एम्बेडेड जो वैल्यूज है उसको जस्टिफाई करने में मदद मिलती है कि हाँ हमने ये वैल्यूज ली हैं, क्यों ली हैं, हमने इसके अंदर लिबर्टी का जो कॉन्सेप्ट लिया है वो क्यों लिया है, इक्वलिटी का कॉन्सेप्ट हमने क्यों लिया है, क्योंकि हमने बहुत ज़्यादा इनइक्वलिटी देखी थी। अगर हमने इसके अंदर सिटीजनशिप ली है तो हमने उसकी वैल्यू को जाना था ड्यूरिंग कॉलोनियल पीरियड। कॉन्स्टिट्यूशन पढ़कर ये मालूम चलता है कि ये वैल्यूज हमने क्यों इसमें इंक्लूड की है। Therefore, political philosophy not only helps in finding the moral values of the laws, but also it helps to arbitrate, arbitrate between the varying interpretation of the values in our polity. ये न केवल ये समझने में मदद करता है कि हमने उन मॉरल वैल्यूज को ढूंढने में मदद करता है जो हमने इस कॉन्स्टिट्यूशन में लिए, या उनके पीछे लॉजिकल क्या कारण है और वो जो कानून जिसकी वजह से इन मॉरल वैल्यूज को इसके अंदर स्टेब्लिश किया गया है, बल्कि इसके पीछे ये उन बातों को समझाता भी है क्या कारण थे इन मॉरल वैल्यूज को लेने के पीछे। और इन्हीं सबको समझने के लिए किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन की पॉलिटिकल फिलोसफी को समझना जरूरी होता है।
What is the political philosophy of our constitution? इसको अगर हम वर्ड्स के अंदर एक्सप्रेस करना चाहें तो वो कुछ इस प्रकार से है। लिबर्टी, डेमोक्रेसी, एगैलिटेरियन यानी समतावादी समाज, secular and federal, open to community values, जितने भी कम्युनिटीज वैल्यूज है जो भारत में अलग अलग कम्युनिटीज हैं, हमारे यहाँ पर नागा समुदाय भी हैं, आदिवासी समुदाय हैं, हमारे यहाँ पर अलग अलग कास्ट के हिसाब से, रिलीजन के हिसाब से और जनजाति जो ट्राइबल एरियाज है वहाँ पर भी अलग अलग कम्युनिटीज लोग रहते हैं, उनकी वैल्यूज को भी इसके अंदर ध्यान रखा गया है। Sensitive to the needs of the religious and linguistic minorities, यहाँ तक कि हमारे यहाँ पर जो रिलीजियस और लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज के जो लोग हैं उनके लिए भी हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बहुत सेंसिटिव है, उनकी नीड्स का इसके अंदर बहुत विशेष ध्यान रखा गया है। कॉन्स्टिट्यूशन जो हमें नेशनल आइडेंटिटी देता है, इस चैप्टर में इन सब बातों को हम डील करेंगे। इंडिविजुअल फ्रीडम, ये इंडिविजुअल फ्रीडम को क्यों लिया, क्या वजह थी इसके पीछे, हमने इसके ऊपर बहुत समय तक इसके ऊपर डिबेट चली है, हमने इसको एक्सपीरियंस किया है कि जब भारत ब्रिटिश कॉलोनी था उस वक्त इस फ्रीडम की वैल्यू को हमने समझा और इसी वजह से फ्रीडम को हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में हमने इंक्लूड किया। Rather liberty has been debated and discussed for long, our national leaders have fought hard for it. हमारे नेशनल लीडर्स थे उन्होंने इसके लिए बहुत लड़ाइयाँ लड़ी है फ्रीडम को पाने के लिए, इसलिए इस फ्रीडम की वैल्यू को हमने इसमें लिया है। ऐसा नहीं है कि हमने किसी और कॉन्स्टिट्यूशन से इसको जस्ट कॉपी किया है। Raja Ram Mohan Roy demanded freedom of press and freedom of publications. Rowlatt Act के समय लोगों को बिना किसी ट्रायल के, बिना किसी अदालती कार्रवाई के पकड़ के जेल में डाल दिया जाता था और उनके अधिकारों का हनन किया जाता था। ये सब चीजें जब हमने देखी है, इसलिए संविधान के निर्माताओं को ये लगा कि भारत के संविधान में इंडिविजुअल फ्रीडम का होना बेहद जरूरी है। Therefore when our national leaders fought really hard for preserving individual freedom, it was natural that freedom would be one of the principle of our constitution. Social justice. Our constitution did not adopt liberalism in the classical sense. देखो लिबरलिज्म के दो सेंस हैं या दो तरीके हैं, दो फॉर्म्स हैं उसके। एक तो वेस्टर्न फॉर्म है, एक हमने जो लिबरलिज्म का फॉर्म लिया वो अलग है। वेस्टर्न फॉर्म के अंदर लिबरलिज्म का मतलब इंडिविजुअल को बहुत ज़्यादा लिबर्टी दी जाती है उस पर। भारत के जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स हैं उन्होंने उस क्लासिकल सेंस को लेने के बजाय हमारे यहाँ पर लिबरलिज्म का जो आइडिया लिया गया है उसके साथ साथ सोशल इक्वलिटी का भी ध्यान रखा गया है। यानी कि जैसे कि कोई ब्राह्मण है, वो कहता है कि भाई मैं तो स्वतंत्र हूँ, मैं जो चाहे वो काम कर सकता हूँ, मैं दूसरों के साथ भेदभाव कर सकता हूँ, बाकी लोगों से ऊपर हूँ। या मेल बोल सकते हैं कि हमारे पास फीमेल से ज़्यादा अधिकार है, भारतीय समाज पुरुषवादी समाज है। पर नहीं, लिबरलिज्म का ये आइडिया भारत में नहीं लिया गया है। लिबरलिज्म का जो कॉन्सेप्ट हमने लिया है वो इस बात का ध्यान रखता है कि वो सोशल इक्वलिटी के ऊपर बेस्ड होनी चाहिए। यानी आपकी लिबर्टी अगर किसी अदर पर्सन की सोशल इक्वलिटी के लिए हार्मफुल है तो उसके ऊपर लिमिटेशंस लगाई जाएंगी। Our national leaders thought that complete freedom will not have Any value for the weak and marginalised community. Bharat का समाज एक ऐसा समाज था, ऐसी सोसाइटी थी जहां जो दलित लोग जो थे उनके ऊपर अत्याचार किया जाता था, जातिगत आधार के ऊपर बहुत ज़्यादा भेदभाव था और इन्हीं सबको देखते हुए जो क्लासिकल वैल्यू ऑफ लिबरलिज्म है वो भारत के लिए सूटेबल नहीं होता, इसलिए उसको उन्होंने मॉडिफाई करके इस्तेमाल किया। उन्होंने हमारे को लिबर्टी तो दी है, पर साथ के साथ उन्होंने सोशल इक्वलिटी, सोशल जस्टिस को भी दोनों ध्यान में रखा। सोशल जस्टिस का मतलब एक ऐसी सोसाइटी जहां पर caste, creed, religion, colour, gender किसी भी बेसिस के ऊपर कोई भी भेदभाव नहीं किया जाता, डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाता, ऐसी सोसाइटी को हम सोशल जस्टिस वाली सोसाइटी बोलेंगे। They introduced reservation for scheduled caste and scheduled tribes to overcome age-old injustice in the system. Bharat में जो सदियों से, सालों से जो इनजस्टिस चला आ रहा था उसको उन्होंने समाप्त करने के लिए एक नया तरीका इस्तेमाल किया रिजर्वेशन का। इसलिए भारत के कॉन्स्टिट्यूशन में एससी और एसटी को रिजर्वेशन दिया गया है। हमारे लिबरलिज्म की दो स्ट्रीम्स हैं, एक विचारधारा उसके अंदर राजा राम मोहन राय आते हैं और उन्होंने बल दिया है इंडिविजुअल राइट्स के ऊपर, उन्होंने और साथ के साथ उन्होंने particular rights of the women और महिलाओं के अधिकारों की भी उन्होंने बात करी। वहीं जो सेकंड स्ट्रीम है हमारे थिंकर्स की, जैसे केसी सेन है, जस्टिस रानाडे हैं, स्वामी Vivek Anand हैं, उन्होंने हिंदुज्म का जो ऑर्थोडॉक्स जो हिंदुज्म है यानी पुरातन हिंदूवादी विचारधारा है उसमें रहते हुए ही ये इन सब जातियों के लिए सामाजिक न्याय की बात करी। Respect for the diversities and minorities rights. This was an important principle to be incorporated in the constitution. Respect for the diversities was important because Indian society is hierarchical society. Bharat की जो सोसाइटी है वो हिरार्किकल है, यानी कि उसके अंदर जैसे टॉप लेवल के ऊपर ब्राह्मण आते हैं, फिर क्षत्रिय, फिर वैश्य और शूद्र, या यूं कहें हम कि ऊंची जाति के लोग ऊपर है, फिर उनसे नीची जाति के लोग और उनसे नीची जाति के लोग और सबसे नीचे दलित लोग आते हैं। इस प्रकार की जो सोसाइटी भारत के अंदर चली आ रही थी। For example, caste divided people into higher and lower caste group, and also when there is inequality in society the communities tend to become rivals. और इसकी वजह से कम्युनिटीज के बीच के अंदर राइवलरीज होना स्टार्ट हो जाती है, उनके अंदर जो झगड़े को जन्म देता है। This was a challenge before our constitution makers, और ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स के सामने। इसको उन्होंने किस प्रकार से रिजोल्व किया। To overcome this problem our constitution recognise community based right. One such right is right to religious communities to establish and run their own educational institutions. तो भारत के अंदर जो अलग-अलग कम्युनिटीज हैं उनको स्पेशल राइट्स दिए गए हैं ताकि वो अपने कल्चर को बनाए रख सकें, अपने परंपराओं को बनाए रख सकें, और उसके लिए उनको एजुकेशनल इंस्टीट्यूट को एस्टेब्लिश करने का एक राइट है और वो उनको रन कर सकते हैं, अपने हिसाब से चला सकते हैं और अपने जो रिलीजियस जो उनकी वैल्यूज है उसको वो प्रीच कर सकते हैं।
Secularism. India did not adopt Western meaning of secularism. West was defined secularism as the complete separation of religion and the state. ये हम डिस्कस करेंगे सेकंड बुक का एक चैप्टर, उसका नाम है सेकुलरिज्म, उसमें हम उसको पूरा अच्छी तरह से डिस्कस करेंगे। पर यहाँ मैं आपको बता दूं, अभी वहां पर उस चैप्टर में नहीं पहुंचे हैं। वेस्टर्न जो सेकुलरिज्म का मॉडल है उसमें स्टेट को और रिलीजन को बिल्कुल सेपरेट रखा गया है। इट मीन्स स्टेट मैटर में रिलीजन को इंटरफेयर नहीं करेगा और रिलीजियस मैटर में स्टेट जो है इंटरफेयर नहीं करता है। Both religion and state stay away from another. State do not talk about the religion and religion also don't talk about the politics of the state. It was the protect the individual rights and their freedom. और अगर स्टेट किसी पर्टिकुलर आइडियोलॉजी को सपोर्ट करता तो बाकी आइडियोलॉजी के लोगों के साथ डिस्क्रिमिनेशन होता। इसीलिए उसको प्रोटेक्ट करने के लिए ये कहा गया कि स्टेट जो है रिलीजन के मैटर में इंटरफेयर नहीं करेगा and as well as religion भी स्टेट मैटर में कोई इंटरफेयर नहीं करेगा, because the state might favour people belonging to one group of the religion. But condition in India has been different. Bharat की स्थिति बहुत अलग है और इसीलिए भारत के कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा हमारे यहाँ पर स्टेट के पास ये राइट है कि वो किसी पर्टिकुलर रिलीजियस या अलग डिफरेंट रिलीजन्स रिलीजियस कम्युनिटी के मामले में इंटरफेयर कर सकता है। वेस्टर्न मॉडल ऑफ सेकुलरिज्म में स्टेट इंटरवेन नहीं करता है, पर इंडियन मॉडल ऑफ सेकुलरिज्म में स्टेट के पास ये राइट है कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से कि वो रिलीजियस मैटर में इंटरवेन कर सकता है। Right of religious community. Indian Constitution granted rights to all religious communities such as the right to establish, to maintain their own educational institution. जैसे हम पढ़ चुके हैं, हर रिलीजियस कम्युनिटी के पास ये राइट है कि वो अपना एजुकेशनल इंस्टीट्यूट बना सकते हैं। So the Constitution equally granted right to all religious communities because a person's freedom and the sense of respect to dependent on status of his community. State power of intervention, state intervene कर सकता है कब? Our constitution adopted the principle of distance. हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो डिस्टेंस का प्रिंसिपल फॉलो करता है, यानी जब तक जरूरत नहीं होती है स्टेट रिलीजियस मैटर में इंटरवेन नहीं करता है। It means that state will intervene in the religious affairs only to eliminate evils in the religious system. Otherwise, our state will maintain distance from the religion. जैसे कि भारतीय सोसाइटी के अंदर प्रैक्टिस ऑफ अनटचेबिलिटी थी, रिलीजियस बेसिस के ऊपर डिस्क्रिमिनेशन था, महिलाओं को मंदिरों में नहीं जाने दिया जाता था या महिलाओं को उतने अधिकार नहीं थे जितने कि पुरुषों के पास अधिकार थे। इन सारी चीज़ों को डील करने के लिए भारत का कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन जो रिलीजियस मैटर में इंटरफेयर करता है। जैसे आपको पता हो अभी ट्रिपल तलाक का एक्ट जो बना है, जिससे ट्रिपल तलाक को इलीगल कर दिया गया है। मुस्लिम कह सकते हैं कि हमारे रिलीजियस मैटर में इंटरवेन है, पर महिलाओं को समान अधिकार देने के लिए ऐसा किया गया। ठीक इसी प्रकार से हिंदुओं के मामले के अंदर भी सती प्रथा को रोक दिया गया, जो चाइल्ड मैरिज थी उसको इलीगल डिक्लेयर किया गया। हिंदू नहीं बोल सकते कि हमारे रिलीजियस मैटर के अंदर इंटरफेयर है। Government of India लोगों के बीच में जो सोसाइटी, जो सोशल एविल्स है उसको खत्म करने के लिए रिलीजियस मैटर में इंटरवेन कर सकते हैं। Universal franchisee. As India got independence, everybody above the certain age got the right to vote. This was surprising because in Western countries, women recently got the right to vote after a lot of struggle. Western societies के अंदर लोगों के पास यूनिवर्सल फ्रेंचाइजी नहीं था, यानी सभी लोगों के पास वोट कास्ट करने का राइट नहीं था। इवन स्विट्जरलैंड जैसे देशों के अंदर 1973 के अंदर जाकर महिलाओं को ये अधिकार मिला कि वो वोट कास्ट कर सकें, और ब्रिटेन के अंदर भी ये राइट महिलाओं को बहुत बाद में जाके मिला। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के अंदर जो ब्लैक कम्युनिटीज के लोग एफ्रो अमेरिकन थे, उन लोगों को वोट, अ, कास्ट करने का जो राइट है वो मिला 1965 के अंदर। पर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन स्टार्ट हुआ तब से ही सभी लोगों को यूनिवर्सल फ्रेंचाइजी मिला है। आप लोग जानते हैं इसका मतलब India gave the right to vote every adult who has attained the age of 21। Constitution जब बनाया गया था उस वक्त एज 21 थी, पर अब इसको रिड्यूस करके 18 कर दिया गया because they wanted to democratic self government. Federalism क्या होता है इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, पूरा एक चैप्टर है फेडरलिज्म के ऊपर। वहां पर India adopted federalism with a strong central government, but despite this unitary bias of the Indian Constitution. हमारे यहाँ पर फेडरलिज्म जो लिया गया है, वैसे फेडरलिज्म के बारे में आपने टेंथ क्लास में पढ़ा है। फेडरलिज्म का जो कॉन्सेप्ट हमने लिया गया उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट को ज्यादा पावर से स्टेट गवर्नमेंट के कंपैरिजन में। It adopted the asymmetric, it adopted asymmetric federalism. हमारे यहाँ पर एसिमेट्रिक फेडरलिज्म लिया गया है। इसका मतलब ये हुआ डिफरेंट जो स्टेट है भारत के अंदर उनकी जो सीट है वो राज्यसभा के अंदर अलग-अलग है अकॉर्डिंग टू पॉपुलेशन। जैसे अमेरिका की अगर बात करते हैं तो वहाँ सिमेट्रिक फेडरलिज्म है, यानी अमेरिका में 50 स्टेट हैं, हर स्टेट के पास 2 सीट हैं वहाँ की सीनेट के अंदर, और इस हिसाब से वहाँ सिमेट्रिक, अ, तरीका है उन्होंने लिया है, चाहे स्टेट छोटा हो या बड़ा हो, हर स्टेट से 2 लोग इलेक्ट होके आते हैं। पर भारत में ऐसा नहीं है, भारत के अंदर जो स्टेट बड़ा है, पॉपुलेशन ज्यादा है, वहां से ज्यादा लोग इलेक्ट होके आते हैं, जो स्टेट छोटा है अकॉर्डिंग टू पॉपुलेशन वहां से कम लोग इलेक्ट होते हैं। इसीलिए कहा गया it adopted asymmetric federalism. It gave special provision to certain state like Jammu and Kashmir, कि जम्मू कश्मीर का स्पेशल स्टेटस पहले दिया गया था पर उसको हटा दिया गया। ऐसे ही कुछ और स्टेट्स के पास भी स्पेशल स्टेटस है, जैसे कि नागालैंड, आसाम एंड मणिपुर। इनको आर्टिकल 371 में स्पेशल स्टेटस दिया गया ताकि वहां के जो ट्राइबल्स एरिया है उनके लिए अलग ये स्पेशल बंदोबस्त कर सकें और वहां के लोगों के राइट्स को सिक्योर कर सकें। लास्ट टॉपिक जो हम डिस्कस करेंगे इसमें वो है national identity. Our constitution constantly reinforce a common national political identity. इस बात पर जोर दिया गया कि हमारी एक कॉमन पॉलिटिकल आइडेंटिटी होनी चाहिए, यानी हम केवल भारतीय होने चाहिए। जैसे अमेरिका के अंदर वहाँ के लोगों के पास, अ, डबल सिटीजनशिप है, जिस स्टेट में लोग रहते हैं वहाँ की सिटीजनशिप है, प्लस उनको अमेरिका की सिटीजनशिप मिली है। तो हमारे यहाँ पर कॉमन आइडेंटिटी है, हम चाहे गुजरात में, महाराष्ट्र में, हरियाणा में रहें, किसी भी जाति से बिलोंग करते हो, किसी भी रिलीजन से बिलोंग करते हो, but we all are Indians. This is our common identity. To maintain its religious identities along with the national identity, the Indian Constitution tried to balance these identities. और ये प्रयास किया गया कि हमारी रिलीजियस आइडेंटिटी के साथ साथ हमारी नेशनल आइडेंटिटी को भी बनाए रखा जा सके। As Sardar Patel puts it that the main objective was to evolve one community, और सरदार पटेल का इसके पीछे ये उद्देश्य था कि वो एक कॉमन कम्युनिटी बनाना चाहते थे कि हम सब भारतीय हैं, भले ही हम किसी भी धर्म या जाति या कम्युनिटी से बिलोंग करते हो, पर हमारी एक कॉमन आइडेंटिटी है कि हम इंडियन हैं। नेक्स्ट टॉपिक हम डिस्कस करेंगे fundamental right in the next video. Thank you.